वेलकुम बैक टू जागो लहुर जिनाब और आज बहुत दिनों बात हमारे महमाने में जोइन कर चुके हैं जो हमेशा हमें इस जबदस बातें बताते हैं जो लोग गोरा होना चाहते हैं और उसके लिए मुखतित तरह के जो कहले अपने मूँ पर एक्सपेरिमेंट करते हैं कि हम गोरे हो जाएं इसके नुकसानात ही नुकसानात है और यह हमेशा इसको इसको इंडोस करते हैं कि आपको इन चीजों को एवोइड करना जाए हमें जोईन के हैं डॉक्टर अली काजमी ने जो के डर्माटॉलोजिस हैं वेल्कुम दूशो डॉक्टर अल्काजमी कैसे ह करिया और आज हम बहुत दिनों बाद यह डिसकास करने वाले हैं गोरा करने वाली क्रीम्स इंजेक्शिंस फिरोइट का इस्तमाल तो हम आगाज कहां से करने वाले आगाज यह करेंगे कि बिल्कु आपने सही का हम हर अपने प्रोग्रम में चाहे हमारा किसी और टॉपिक प गोरा होने का तो वह इस प्रोग्रम को बहुत गौर से सुने और उसको रिमाग में बिठाए उसको कहते हैं एक चिप में अपने आड कर लें जो बात हैं आज मैं करने लगा हम वह बात हैं कि हर डॉक्टर नहीं करेगा यहां आपके यह नो कि हम जब यह ऐसी बात करते हैं तो हम हमेशा बड़ी ओपन और साफ बात करते हैं क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है और पहली बात है कहना चाहूंगा हर डॉक्टर को जिसना में ही तरह जितने डॉक्टर में बात कर रहा हूं उन सब को पता है कितना रिजल्ट किस चीज का आसकता कितना नहीं आसकता अब बाकी आगे जाती है उस डॉक्टर की यह जो उस पर आगे अपने आपको बेचना चाहता है यह गलत पैसा किसी से लेना चाहता है यह जानके कभी इससे रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा यह सबसे बुरी बात है उस चीज में जहां से मैं स्टार्ट करने चाहते हैं ह सबसे बुरी बात है क्योंकि मरीज तो बचारा एक आपके पास अपनी पूरी एक जान लेके आता है कि मुझे आप इसमें ठीक कर दें और कई और ऑरतें ऐसी हमारे पास आती हैं होनस्टी मैं है तो मुझे दुख होता है कि मैंने अपने जेवर बेचा मैंने कड़े बेचे आपने नोट किया होका लोग वहां पर टैनिंग की तरफ जा रहे हैं और हम उपसिट जा रहे हैं चले मैं एग्री करता हूं कि हमें आला ताला ने जो टाइप फोर्स किंदी है जिसमें गंदमी रंग है हम लोगों की तो हर कोई चाहता है फीमेल चाहेगी कि मेरी बेटी ग वह दोते हैं मेडिया के उपर जितने में TV आप टीव शोच देखता हूं यह आप जो बातें की जाती माझ है रहांगी होटी ए एक डॉक्तर हो के आप एक मसीह हो लाइवू इंजेक्शन् से लग पर होटें कृम बदाई रहरी होते है और वह इनजेक्शन्स होतें किया नि कर दिया है इंजेक्शन्स वाली के ओपर जिसका हमेशा हमेशा जखर करते हैं तो मैं यहां से इसको थोड़ सा डीटेल करना चाहूंगा देखें जो यह इंजेक्शन्स है यह वह एक बबा आगई है हमारी कंट्री में यह सिर्फ इदर है यह बाहर ने कहीं और नहीं है रंग गोरा करने के मुझे भी मरीज आकर कहते हैं का रंग रंग गोरा करने का लिए नहीं है सबसे पहले में को बताता हूं कि आपको पता है उन इंजेक्शन्स की प्राइस किया है मैं कहा तकरीबद डॉक्टर लेता है डेड़ से 2,000,000 रुपया लेता है उसे इंजेक्श लगा के वो पैसे डॉक्टर की जेब में गए और वो इसको कीम्स देता है चेरे पर लगाने के लिए पेशेंट को कि आप इस साथ में ना यह सुबा और शाम यह दो कीमे लगा लें रिजल्ट वो कीम देरी होती है और इंजेक्शन का नाम आरहा हूता है साथ में किसी ने अब की बॉड़ी चेक्क नहीं होती है हर शक्स ने आपका चेरा देखना होता है तो चेरे पर जब वो लोग कहते है कि हाँ आजी आपके इंप्रूब्मेंट आ रही है तो वो कहते है देखे मैंने इंजेक्शन लगाए थे जब के इंजेक्शन खाली अगर मैं काओं वो ल वो उनके घेंस चाहएगा उन रहें प्रेकर के और वो इंजेक्शन के भी अगेंस चाहएगा क्योंकि इंजेक्शन है क्या अब मैं यह बताना चाहूँगा इिट से ग्लूटा थे औन गषय जो केशि क्या है यह एक अन्टि-रॉक्सडेंट हैं एक ईयुक्छन के लिए एक यह जो चीजेजेंट हे एक एक एंटि אॉ долларов ऐसमें वी यहारा चाहिएं, वीरिये बैटर होती है बिलकुल मैं कहता हू capable अच्छी चीजेजी ऑगाया बड़के लिए इंजेक्षिन के लिए tych पार्टस के लिए अच्छी चीजेजी तेखंए जो लीनी चाहिए तो क्या आप मेरा असल पॉइंट या आता है तो क्या जो आपने डिर्ड दो लाग रुपया देने है तो क्या वो उनिस पीस के रिजल्ट के लिए आपने देने है आप चाहोगे भी मैंने अगर इतने पैसे लगाने है तो मुझे प्रॉपर रिजल्ट आए बहुत अच्छा लो किसी तरीके से नहीं आसकता कोई दुनिया में चीज नहीं है को या पको प्रॉप only कि उसके सकार्ए मुण को बहुटर्यगा शक्त कर देझ क्याए यहां आती है यह बात आती है जो गलत बोला जाता है कि आए मैं आपको गोरा कर दूँगा आपको झाघ जबरदस्त हो जाएगा और चेहरा ही हर हर शक्स कहा कि जो सबने देखना होता है जो हमेशे है कहते हूं कि उनको कहें कि जो लगवा रहें आज को injection मैं कहूंगा लगवाए जाएं मैं चले माइन नहीं करता उनको करें साथ में क्रीम्स लगाने वाली बंद कर दें और मुझे किसी एक मरीज का रिजल्ट लाके दिखाएं इंजेक्शन के साथ एक मरीज मैं सारी नहीं कर दें मुझे विदाउट क्रीम्स मुझे को रिजल्ट लाके दिखा दे विदाउट की मेडिकेटेड क्रीम्स जो FTA की प्रूव बहुत मैं उनकी बात कर रहा हूं इसलिए यह सब दुख्यवाजी है सब यह दगा दिया जा रहा है और दुख्य सबसे बड़ा यह होता है कि डॉक्टर कर रहा है उसको प्रमोर्ट मुझे क हैराइगा कोई करते हैं ञाज मुझे कोई को चेते हैं आपको कत sensitiviteit नहीं है आप तो महार पर पेसे हम कर सकते हैं पैसे के अपना और किसी और चीज़ पर लगाएं यह जो गरीब शक्स है उसको डॉक्टर गाइड का रहा हुता है कि आप अपना कोई बात नहीं आप अपना बेज दे और यह लगवा ले और और इसके साथ होगा वो आपके उसमें जाना होता है तो this is all wrong सारा गलत सबसे पहले तो इंजेक्शन की तरफ ही कि मैं बात कर रहा हुए कि बिल्कुल नहीं लगवाने ही यह बिल्कुल एक गलत है और जो असर है इनका नहीं है जो आपको बाद में क्रीम्स अप्लाय करने को दी जाती है उसमें बहुत सारे ऐसे केमिकल्स होते हैं कोई चीज नहीं या अब उसमें जो केमिकल्स डाले होते हैं अब देखें अब हम आ जाते हैं कि जो तो मेडिकेटर क्रीम्स अंके अंदर तो ऐसी चीज़ें समझे हैं या मर्कुरी है यह दो चीज़ें जो डाली जातीं जो रंग को काटती हैं और एकम्लेक्शन का प्रू टारो ठी करा दानी देडियर के लिट्चाइन लिगातक वा All área inpiricam निगउन इंप्रॉपने गार्मच यजिए करें और है निग्सूंच लिए listening, जो हमारे और पिंपने मां नहीं देडों कarna नग्साव सीओंदानीच मीन ... मगर आपको उसके सारी जिन्द की मेंटेन करना पड़ता है यह भी याद है अभी तो हम बात करें कि इसमें क्या क्या चीज़ शामिल होती है अगर अगर किसी खातून ने लगा लिए क्रीम लगा लिए इंग प्रॉपरों ने कार कि यह वाला कोर्स आप कर लिए आपने कर लि पहला साइड इफेक्ट लड़की के लिए क्या है जो एक नाइट मेर है उसके लिए जो बाल आगे चेरे पर आप आसमान से गर के खजूर में अटक जाते हैं जाके कि मैंने रंग तो वक्ती तौर पर तो मैंने काले डाड़ी वाले बाल जिसका हम लोग दाड़ी अशिव क अगरते हैं ये गाले गारे मोते बाल हो जाते हैं जिसके लिए लेजर करना पड़ता है और कोई लेजर नहीं है जिसके लिए 100% cheymote हो आपक बढ़ा आपके लेजर से बाल खतम हो जाएंगे यह अशा नहीं होता है यह बैटर हो जाएंगे लाइट सॉफ्ट इंप्रूव हो जाते हैं बाल कभी खतम नहीं होता है तो इस एक तो यह सेकंड उसमें क्या आपने नोट किया गए उन सब के चेहरे उन बचीयों के या अबर्फी के वज़ा से आजाती है और जो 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 रेडनेस आरी है उनकी गाले यह देखें लाल हुए होती है एक्स्ट्रा लाल वो खून की नालियां उभर जाती है जो हमारे सकिन के अंडर वो नजर आ रही होती है वो सारी जिंदगी यह वो साइड एफेक्ट हैं जो सारी जिंदगी है फिर हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं एक दफा अगर आपके साइड एफेक्ट सागे आपके चेरे पर बाल आगे आपके चेरे पर रेडनेस आगी आपके खून की नालियां अबर गई सारी जिंदगी वो नालियां रहेंगी सारी जिंदगी वो च्छ चला जाता है कि वो आजाता है पफिनेस फेस पे आजाता है मोटा चेहरा होना शुरू हो जाता है स्टीरोड की अब्साप्शन की वज़ा से इतने साइड एफेक्ट्स हैं इन चीजों के कि जोर इर्वर्सिबल हैं कि वो पिर रिवर्स वो आप वापस नहीं ला सकते हो उसके उपर कि वो खराब होएगा फिर यहीं मैं एड़ करना चाहूंगा यह तो हो गया जितनी क्रीम्स यह मार्केटेड क्रीम्स हैं जिनके पता नहीं क्या डलाओ है हम तो खुद हरान होते है क्या गोरा कर देते हैं कि वो गोरा करते हैं मगर इस पर डेफिनिटली या स्टीरोड है या मर्कृरी है दो चीज़ और दोनों के इतने बैड साइड एफेक्ट्स हैं इसे प्लीज मैं कहूंगा कि जितने लोग इस वकर सुन रहे हैं उनके लिए बैसेज है कि आपको अगर अपने आपको इंप्रूफ करने है वर्ड बेटर करने है अच्छा करने है ग्लोइंग स्किन करने है तो एक डर्मतोलोजिस्ट के पास जाए और अपनी सबसे बढ़के डॉक्टर भी आजमी डाइट अची कर लें उससे अपनी स्केन अच्छा है डाइट में हमेशा 2-3 ची चीज किया है चेरे को दूप से बचाएं अच्छा के मौसम के अंदर आपका मौस्टराइजिंग संब्लोग चलेगा जो ऑईली बेस होता है गर्मियों के अंदर वाटर बेस होता है मैं मैंशा बताता हूं और SPF 60 वो होता है जो हर एक के लिए एक नॉमल है वो इरिटेशन के अलर्जी के रियक्शन नहीं देता नूरोट SPF 100 भी है यह से कम भी है ज्यादा भी है मगर एक आप्टिमम सा मैं बता रहा हूं मारकेट से आप SPF 60 ले ले लिए ठीक है और हर संब्लॉक एक और चीज़ मैं बता दूनों को हर संब्लॉक का अफेक्ट तीन से चार घंटे याद रखें उसके बाद उसका अफेक्ट खतम होता है और अगर आपने दोबारा जाना है दूप में दोबारा निकल दोबारा संब्लॉक आप उसके उपर लगाएंगे एक तो यह चीज़ होगी अब मैं और चीज़ एड करना चाहूंगा कि जो यह ट्रीटमेंट जितने ब्यूटी पालास में होते हैं एक्जाक्ली हमें सवाल करने वाली थी कि अपने एक्नी फेशल के लिए गोल्ड फेशल कराएं तो बस आज देखलें आज ब्यूटी पालास में भी मुझे बुरा बहला कहना है अच्छा भी करें आपको फारन डर्मेटोलिट के बास रिक्मे बीप्लेक के जाते हैं या अपने फेशल ऐए फेशल है वाटिक फेशल चितनी यह चीजने में है उता हॡ़ूं कि अपने लिजाव के क्या घ्रयार कॉजबों के साथ कोई ऐसी चीज कीज कूज जीजंह नहीं क्लें क्लें स क्लेंजिंग titled मिधलम मैं तो घ्रस्वाद ऻच् तो इसलिए कोई ऐसी चीज नहीं है ठीक है वो सफाई करते हैं आपके चेरे पर कीम लिगा के उसको उतारेंगे सब कुछ वापस ले आती है हमारे वहां पर इसलिए किसी फेशल का कोई लॉंग टॉम अफेक्ट नहीं है यह जो गोल्ड फेशल और यह तो खर बिल्कुल डामेवाजी है कि करें वक्ती तौर पर वो क्या करेंगे ना चली एक ब्लीच कर ब्लीचिंग की जाते है इसको ब्ली ब्लीच क्या करता है इसमें हड्रोजन परक्साइड या और भी चीज जो ब्लीच कर देना है वो आपकी गोल्डन ब्रांस हो जाएंगे वो नजर नहीं आएंगे और थोड़सा ब्लीच वैसे बीच जिसना आम जबान में लो कहते हैं जाना है तो मैं कहता हूँ घरेलू ची ईघर भी लेओं उन फूसक्राइब में जाना तो मैं तो आप इनूद पिलें फूट खा लेए यह गउड़ पी लें प्रुट्स यह गोड़न बारुन ब्र्त वेस्तों फिक दालोगी है आपको इंच में आपको इंच्च यापको ट्रिम कूले लेले अससाद अलामन अलेक अब बहुत इंपॉर्टन है फेस वाश आजकल यह भी बहुत बड़ी नई चीज आगी मार्केट के अंदर साबन सुबन एक जमाने में होता है बहुत स्यादा मगर फेस वाश ठीक है हम कहते हैं अगर तो जिसे उन्होंने का मेरी आईली सकिन है और बहुत ज्यादा एक्नी भी है तो ऐसे के लिए फेस वाश जो इस्तमाल किया जाता है यह अगर सोप या फेस वाश कोई हो उसमें एक चीज होती है सलसले कैसे यह मेडिकल एक चीज होती ह कंई जाए उसके उपर से आपकी ऑ्लीनेस कम का और ऊपर से एक सक्रेप अफ करती है इसकिन को कि जिकी आपकी सकिन के जो कॉमोडों ओर ब्लाकेट्स बनने होते हैं वो खतम होते तो यह और किसी की डॉया सकीन है उसके और किसे और किसंदे मैं चाने ऑसके बब़ंग उसकि आपको योगा भी बिताएंगे कि आपको योगा भी बिताएंगे कि आपकी शहत के लिए इतना जरूरी है लेकिन एक ब्रेक के बाद आप देखते रहिए जाग लाहॉड